हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में SBI service request form के बारे में मैं कुछ जानकारी शेयर कर रहा हूँ। इस फॉर्म के ज़रिए कई सारी सुविधाएँ आप एक ही फॉर्म में ले सकते हो, जैसा कि आप यदि चेकबुक के लिए अप्लाई करना हो, एटीएम के लिए अप्लाई करना हो, एटीएम पिन हो या फिर एड्रेस चेंज करना हो, तो ये है सर्विस रिक्वेस्ट फॉर्म। सबसे ऊपर में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, इसके नीचे अकाउंट नंबर है, इसके नीचे ब्रांच है और यहाँ पे आप चेकबुक के लिए अप्लाई करने के लिए कॉलम दिया गया है कि आप चेकबुक यदि अप्लाई करते हो तो 10 पेज, 25 पेज और 50 पेज के लिए एड्रेस डिस्पैच कराना चाहते हो, डेबिट कार्ड पिन के लिए रिक्वेस्ट डालना चाहते हो, एटीएम पिन के लिए रिक्वेस्ट डालना चाहते हो, या फिर आप अदर डेबिट कार्ड नंबर के लिए रिक्वेस्ट डालना चाहते हो, तो इसमें आपको ये ऑप्शन मिलता है। यदि आप चाहते हो कि मंथली आपके अकाउंट का स्टेटमेंट आपको मिल सके, आपके इशुएंस का बोनस अगर कुछ आता है तो उसका इशुएंस का यदि आपको सर्टिफिकेट चाहिए, टीडीएस सर्टिफिकेट चाहिए, इशुएंस ऑफ इंटरेस्ट सर्टिफिकेट यदि एमआईएस वगैरह है आपका तो आप इंटरेस्ट सर्टिफिकेट भी यदि लेना चाहते हो तो आपको ये फॉर्म भरने के बाद मंथली मिलने लगेगा। और अगर आप चाहते हो कि आपको मंथली आपके पासबुक का स्टेटमेंट मिले तो वो भी आप इस फॉर्म के ज़रिए ले सकते हो, या फिर आप एसबीआई जो आपका कार्ड है उसको लिंक करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन इसमें है। When bank verification के अंतर्गत यदि आप सिग्नेचर वेरिफिकेशन कराना चाहते हो, फ़ोटो चेंज करना चाहते हो, फ़ोटो वेरीफाई करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पे करा सकते हो। Confidential report, paid cheque request form, ये सारा ऑप्शन इसमें दिया गया है। जैसा कि यहाँ पे चेक नंबर, यदि कोई आपका आपने चेक से भुगतान किया है तो आप चेक विड्रॉ डेट, अमाउंट सारा चीज़ मांग सकते हो। Detail of debit card, debit card का ट्रांजैक्शन अमाउंट का भी आप स्टेटमेंट मांग सकते हो। Detail of debit card, credit card का आप स्टेटमेंट मांग सकते हो। पेइंग डिटेल, यदि आपने किसी को चेक से पेमेंट किया है तो उसका भी आपको डिटेल बैंक देगी इस फॉर्म को भरने के बाद। या फिर आप कोई भी आपका यदि चेक रिटर्न हुआ है, यानी यदि विड्रॉ नहीं हुआ है किसी भी कारण से, तो आप उसका भी डिटेल बैंक से मांग सकते हो। एनी अदर रिक्वेस्ट का भी एक ऑप्शन दिया गया। इतने कॉलम होने के बावजूद, इसके बावजूद यदि कोई आपका रिक्वेस्ट है तो यहाँ एनी अदर में आप टिक लगाओगे और वहाँ पे सारा डिटेल लिखोगे। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है, तीन सिग्नेचर का ऑप्शन दिया गया। यदि ज्वाइंट अकाउंट है तो आप दो सिग्नेचर, तीन सिग्नेचर कर सकते हो। तो सबसे पहले इसको भरते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको भरना है अपना नाम, मैं अपना ही नाम भर रहा हूँ इस पर, सुनील कुमार हमारा नाम हुआ। दोस्तों अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हमारा तो आप चैनल को ज़रूर करो सब्सक्राइब, ऐसे ही टिप्स के लिए। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ सुनील कुमार, जो कि हमारा नाम है।
इसके नीचे आपको अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पे मैं इस तरह एक्स एक्स ही लिख रहा हूँ, चूँकि अकाउंट नंबर मैं नहीं लिख सकता ओपनली, इसके लिए ये गाइडलाइन के खिलाफ है दोस्तों। यहाँ पे आपको लिखना है अकाउंट टाइप, करंट सेविंग या फिर रिकरिंग, जो भी आपका अकाउंट है। नॉर्मली तो सेविंग अकाउंट ही रहता है, तो सेविंग अकाउंट आपको लिख देना है यहाँ पे। तो सेविंग अकाउंट में टिक लगा रहा हूँ। उसके नीचे डेट है, डेट हमने भर दिया आज का इक्कीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। इसके नीचे आपको जो ऑप्शन है यहाँ पे आप ईमेल आईडी अपना डाल सकते हो। यहाँ पे आपको ब्रांच एड्रेस लिखना है, तो मैं पटना लिख रहा हूँ। आपका जो भी सिटी है वो आप लिख दो। Please fill only required changes, stick off the section if not required, यानी आप जो भी चाहते हो उस पर ही टिक लगाओ। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। इसके नीचे रेजिडेंस के लिए, रेजिडेंस यदि आप चेंज करना चाहते हो, एड्रेस चेंज करना चाहते हो, ऑफिस एड्रेस चेंज करना चाहते हो, जो भी आप चाहते हो बस उसी को भरना है। ऐसा नहीं कि आपको फॉर्म पूरा भरना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है आपको, जो भी आपका मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डाल देना। इसके नीचे आपको पैन अगर आपने अपडेट नहीं कराया है तो पैन नंबर आप डाल सकते हो। उसके नीचे आधार है, यदि आपका अकाउंट आधार से लिंक नहीं है तो आप आधार नंबर डाल दो, यदि पैन से लिंक नहीं है तो पैन नंबर डाल दो। उसके नीचे डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ में मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डाल रहा हूँ। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हो। यहाँ पे आपको पहले मंथ डालना, पहले डेट डालना, उसके बाद मंथ डालना, उसके बाद ईयर डालना है। इसके नीचे है पासपोर्ट, यदि आपके पास पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट का नंबर यहाँ पे डाल सकते हो, बट अगर आप पासपोर्ट का नंबर डालोगे तो उसके बाद आपको डेट ऑफ एक्सपायरी भी आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे, जैसा कि इक्कीस ग्यारह दो हज़ार अट्ठाईस ऐसे ही मैं लिख रहा हूँ। पासपोर्ट डालने की आवश्यकता नहीं है, आधार पेन ही काफ़ी है। अगर आप एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको न्यू एड्रेस लिखना है। यदि आप रिक्वेस्ट, आपका रिक्वेस्ट यदि एड्रेस चेंज के लिए है तो यहाँ पे आपको लिखना है न्यू एड्रेस। आपका जो भी न्यू एड्रेस है वो आपको लिख देना है। यहाँ पे मैं न्यू एड्रेस ही लिख रहा हूँ, आपका जो भी एड्रेस है वो आप लिख दो। इसके नीचे अगर आपका परमानेंट एड्रेस भी आपका न्यू एड्रेस ही है तो आप सेम एज लिख दो, एज सेम। इसके नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको चेक रिक्वेस्ट के लिए सर्विसेज रिक्वेस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। चेकबुक, यदि आप चेकबुक के लिए अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आपको चेक में टिक लगा देना है चेकबुक में, और आपको जितना भी पेज का चेक चाहिए दस, पच्चीस, पचास, आप यहाँ पे टिक लगा दो। अगर आप डेबिट कार्ड पिन के लिए रिक्वेस्ट डालना चाहते हो तो एटीएम पिन पे आप टिक लगा दो।
यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों एटीएम पिन, यदि आप रिक्वेस्ट डालना चाहते हो एटीएम पिन के लिए तो एटीएम पिन के लिए भी इसमें टिक लगाओ। पूरा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है, जो भी आपको सर्विस चाहिए वो उसी पे आप टिक लगाओगे, बाकी आपको टिक नहीं लगाना है। या अगर आप मंथली स्टेटमेंट चाहते हो तो मंथली स्टेटमेंट का दे दो। यहाँ पे डुप्लीकेट स्टेटमेंट पासबुक यहाँ पे आप अगर चाहते हो लेना तो आपको डेट डालना है कब से कब तक, जो एक एक दो हज़ार बीस से एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस आप डाल सकते हो। लास्ट महीना यानी एक साल का आप पूरा मांग सकते हो, या फिर आप फाइनेंशियल ईयर का मांग सकते हो मार्च टू अप्रैल। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा फॉर्म है, इस पर मल्टीपल सर्विसेज प्रोवाइड करती है SBI bank, यानी एक ही फॉर्म पे आपको बैंक का लगभग सारा सर्विस इस पे मिल जाता है। सारा सर्विस तो नहीं बोल सकता क्योंकि सारा सर्विस ये नहीं है, बहुत सारे ऐसे सर्विसेज हैं जो कि बैंक देती है, सैकड़ों सर्विसेज हैं। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि आपको लिंक my SBI card, यदि आपका एटीएम SBI कार्ड जो भी है वो अगर आपका लिंक नहीं है बैंक के साथ या फिर फ़ोन के साथ, तो आप बैंक के साथ तो ऑलरेडी है ही, फ़ोन के साथ यदि लिंक नहीं है तो आप लिंक कराने के लिए टिक लगा सकते हो। बैंक वेरिफिकेशन, अगर आपका बैंक वेरिफिकेशन में सिग्नेचर यदि भूल गए हो तो आप सिग्नेचर पे टिक लगा सकते हो यहाँ पे। उसके नीचे आते हैं दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है एनी अकाउंट ट्रांजैक्शन रिलेटेड यदि आपको कुछ भी सर्विसेज चाहिए, वो सी जो देख रहे हो ब्लैक कॉलम, यहाँ पे आपको अगर अकाउंट संबंधी कुछ भी रिक्वेस्ट है, जैसे कि यदि आप चाहते हो कि आ, अगर आपका कोई चेक से आपने भुगतान किया है और आप भूल गए हो तो उसका आप डिटेल मांग सकते हो। यदि आपका कोई भी चेक जो आपने विड्रॉ के लिए डाला था यदि वो कैंसिल हुआ है, किसी भी कारण से रिटर्न चेक नॉट रिसीव हुआ है, तो आप वो चेक नंबर, डेट, अमाउंट, कुछ भी ड्रॉन डेट या फिर डिपॉजिट डेट आप बैंक से मांग सकते हो। अगर आप इतना सर्विस के बाद यदि आपका कोई अदर सर्विसेज है तो अदर एनी सर्विसेज में एनी अदर सर्विसेज में आप यहाँ पे रिक्वेस्ट में आप टिक लगा सकते हो। एंड यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ you write your request here, यानी जो भी आपका रिक्वेस्ट है वो वो रिक्वेस्ट आप इसमें डाल दोगे। मुझे नहीं पता अगर आपका क्या रिक्वेस्ट है तो मैं यहाँ पे यही लिख देता हूँ कि you write here your request. इसके नीचे दोस्तों सिग्नेचर है, तीन सिग्नेचर। अगर आपका सिग्नेचर मिसमैच नहीं करता है, एक्चुअल सिग्नेचर आप करते हो तो यहाँ पे एक ही सिग्नेचर करोगे। बाकी अगर आपका ज्वाइंट अकाउंट है तो सेकेंड पर्सन यहाँ पे, सेकेंड अकाउंट होल्डर आपका यहाँ पे साइन करेगा। और अगर आपका थर्ड पार्टी भी है यानी तीन लोग का अकाउंट है तो तीनों लोग यहाँ पे साइन करेंगे। और annexure one mobile number declaration, यदि आप मोबाइल नंबर डिक्लेरेशन करना चाहते हो तो यहाँ पे अपना नाम आप लिखोगे नीचे में।
और यहाँ पे आप लिखोगे अपना फ़ोन नंबर, जैसा कि मैं लिख रहा हूँ nine four nine nine three one one four five two two, और ऐसे ही छोड़ रहा हूँ, मैं फ़ोन नंबर भी डिक्लेयर नहीं करना चाहता। बाकी अगर आपको हमारा फ़ोन नंबर चाहिए तो आप हमारे चैनल का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ आपको नंबर दिख जाएगा। इसके नीचे दोस्तों आपको फर्स्ट अकाउंट होल्डर सिग्नेचर यहाँ पे है, तो आप यहाँ पे सिग्नेचर करोगे और ये कंप्लीट हो गया। इसके नीचे का जो कॉलम दिख रहा है दोस्तों, ये कॉलम सिर्फ बैंक वाले ही भरेंगे, लिखा हुआ है फॉर बैंक यूज ओनली। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को ज़रूर करो सब्सक्राइब, और किसी मैटर पे आपको वीडियो चाहिए फाइनेंशियल रिलेटेड या टेक रिलेटेड, आप हमें लिखो, मैं उस मैटर पे वीडियो बना दूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।